Hello guys, welcome to AVVS CLASSES powered by Sharma ji education. So class 12th की जो ये Physics लेक्चर सीरीज चल रही है, यहाँ पे हम अपने लेक्चर नंबर 4 पे आ चुके हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक का पार्ट 4 रहेगा ये, और चैप्टर नंबर 2 जिसका नाम है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एंड capacitance. तो capacitor वाले पार्ट को हम इसमें कवर करेंगे। इससे पहले मैंने आपको पोटेंशियल वाला जो पार्ट था वो कवर करवा दिया था पूरा लेक्चर नंबर 3 अगर आपने देखा हो इलेक्ट्रोस्टैटिक पार्ट 3, तो वहाँ से आपको पूरा आइडिया लग जाएगा कि यार हमने किया क्या है। तो बेसिकली आपको समझना ये है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक पूरी एक यूनिट है जिसमें दो चैप्टर आते हैं Physics के, ठीक है। class 12th के दो चैप्टर आते हैं। पहला चैप्टर आता है इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड और दूसरा चैप्टर आता है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एंड capacitance. तो इन दोनों चैप्टर को मैंने इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंदर कवर किया है और पार्ट वाइज मैंने रखा है। तो आप फर्स्ट पार्ट में देख सकते हैं इलेक्ट्रिक फोर्स को एंड साथ ही साथ चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन क्या होते हैं वो देख सकते हैं। सेकेंड पार्ट जब आप देखेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक का तो वहाँ पे आप electric field and different position पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, उसी के साथ में हमने आ, कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड से रिलेटेड उसमें कुछ प्रॉपर्टीज शो की थी, ठीक है। थर्ड पार्ट अगर देखेंगे तो वहाँ पे हमने इलेक्ट्रिक पोटेंशियल देखा था। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के साथ साथ मैंने आपको बताया था कि आ, किस तरीके से हम एरिया वेक्टर को डिफाइन करते हैं। एरिया वेक्टर के साथ हमने गॉस थ्योरम भी देखी थी। तो ये सारी चीज़ें हमने थर्ड पार्ट इलेक्ट्रोस्टैटिक में कवर करी हैं। अब हम आते हैं आ, ये जो आप देख रहे हैं चैप्टर नंबर 2 जिसमें हम capacitor को कवर करने वाले हैं, तो ये इस पार्ट में हम लोग आ चुके हैं। तो जिससे आपका जो है आज इलेक्ट्रोस्टैटिक का जो पार्ट है वो पूरा कवर हो जाएगा। Means chapter number 1 and chapter number 2 of Physics ये आपके आज कवर हो जाएंगे। तो स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि अगर आपने प्रीवियस 3 लेक्चर्स नहीं देखे हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक के तो वो एक बार देख लीजिएगा, उससे काफ़ी हेल्प यहाँ पे आपको मिलेगी, क्योंकि हम इस क्या है कि Physics के अंदर एक दूसरे टॉपिक को लिंक करके देखते हैं। तो अगर आपने बेस नहीं पढ़ा है तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट। और सबसे पहले हम इस लेक्चर में क्या क्या कवर करने वाले हैं वो मैं आपको एक बार आ, बता देता हूँ। पहला जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा behaviour of conductors in electrostatic field. तो जो भी चालक हैं उनका बिहेवियर, उनका व्यवहार इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड में कैसा होता है ये हमें सबसे पहले देखना है। उसके बाद एक इलेक्ट्रिकल capacitance क्या होता है उसकी डेफिनेशन हम समझेंगे एंड उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं, प्रिंसिपल ऑफ capacitance. उसके बाद capacitance of parallel plate capacitor, कोई भी पैरेलल प्लेट capacitor है उसका capacitance कितना होता है। फिर अगर हम उसको सीरीज या फिर पैरेलल में देखें तो इक्विवेलेंट capacitance कितना निकल के आएगा, एनर्जी कितनी स्टोर कर पाएगा capacitor, ये भी हमें समझना है, उसकी एनर्जी डेंसिटी क्या होगी। उसके बाद एनर्जी सीरीज कॉम्बिनेशन में या फिर पैरेलल कॉम्बिनेशन में हम अगर capacitor को रख रहे हैं तो कितनी एनर्जी का स्टोर हो सकता है, लॉस कितनी हो सकती है capacitor में एनर्जी, और कितनी हम शेयर करते हैं जब आ, दो capacitor के बीच में एनर्जी शेयर की जाती है तो उसमें एनर्जी का लॉस कितना हो होता है। तो ये भी हम इस डेरिवेशन की हेल्प से इस टॉपिक में, इस लेक्चर में समझेंगे। फिर non polar and non Polar and non polar molecules क्या होते हैं, उसी के साथ में इसी से एक रिलेटेड टॉपिक है जो कि है पोलराइजेशन ऑफ dielectric. तो ये नॉन पोलर एंड पोलर जो मॉलिक्यूल्स है वो हमें किस लिए पढ़ने हैं, तो वो हमें इसीलिए पढ़ने हैं क्योंकि हमें पोलराइजेशन को समझना है और पोलराइजेशन की हेल्प से dielectric जो होता है किसी मीडियम का उसको समझना है। तो ये एक दूसरे से लिंक है, इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि आप पहले तीनों लेक्चर देख लीजिए ताकि आपको ये समझ में आ जाए। Polarising vectors and dielectric strength क्या होती है ये हम समझेंगे उसके बाद। फिर parallel plate capacitor with dielectric slab and then one D graph generator. One D graph generator अब जो है एनसीईआरटी में हट गया है, सिलेबस से हट गया है फिलहाल, फिर भी हम इसको देख लेंगे कि आपको कभी एंट्रेंस एग्जाम में अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ जाए तो आपको प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो हम सारे ही टॉपिक कवर करेंगे ताकि आपकी जो तैयारी है board ही ना बल्कि आप IIT jee या फिर neet की तैयारी कर रहे हैं तो आपकी वो पूरी तैयारी हो सके। अब बात करते हैं सबसे पहले behaviour of conductors in electrostatic field. तो चालक क्या होते हैं उसकी बात करेंगे, उसके बाद उनका बिहेवियर इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड में कैसा होता है वो हम बात करेंगे। सबसे पहले कंडक्टर अगर हम समझें तो कंडक्टर का मतलब होता है जिसमें फ्री इलेक्ट्रॉन मौजूद हो, ठीक है। कंडक्टर का जनरल मीनिंग यही होता है कि उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन मौजूद है, यानी कि फ्री इलेक्ट्रॉन का मतलब हो गया जो फ्री है वो कहीं घूम सकता है। जैसे मैं अभी फ्री हूं तो मैं कहीं पे भी घूम सकता हूं, जहां पे भी जाना चाहूं मैं जा सकता हूं, तो ये मेरा मूल अधिकार है, ठीक है। ऐसे ही जो किसी भी मटेरियल में इलेक्ट्रॉन होते हैं वो फ्री अगर है तो वो कहीं पे भी मूव कर सकते हैं। अगर इलेक्ट्रॉन मूव करेगा तो उसमें क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो सकती है। इलेक्ट्रॉन के मूव से ही इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होता है, ये हम नेक्स्ट चैप्टर में भी समझेंगे। वैसे मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में भी आपको बताया है कि इलेक्ट्रॉन अगर मोशन करेगा तो उसकी वजह से क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होगी, ठीक है। तो अगर किसी मटेरियल में फ्री इलेक्ट्रॉन मौजूद है तो वो क्या होता है, कंडक्टर होता है। तो उसका बिहेवियर अगर हम इलेक्ट्रोस्टैटिक में समझना चाहें तो वो बिहेवियर कैसा शो करता है तो वो हम समझेंगे। ये आप मुझे बताइएगा कि ये जो पैरेलल लाइन्स है ये किसको शो कर रही है, तो ये मुझे आप बता दीजिएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट की, जिसमें है net electric field intensity in the interior of the conductor is zero. तो किसी भी एक कंडक्टर में नेट इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर कोई कंडक्टर रखा हुआ है तो उसमें जो इंटेंसिटी होगी या फिर उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी होगी उस कंडक्टर के अंदर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, तो वो कितनी होगी, जीरो होगी। उसके पीछे रीजन क्या है वो हम समझते हैं। देखो क्या है, ये एक इरेगुलर शेप का कोई एक मटेरियल है, कोई एक कंडक्टर है जो कि हमने किसमें रखा है, इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखा है। इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखते ही क्या होगा कि हमें पता है इलेक्ट्रिक फील्ड की एक डायरेक्शन जो होती है वो यूनिक होती है, यानी कि positive to negative, right, positive से नेगेटिव की तरफ इसकी डायरेक्शन होती है। तो मतलब ये है कि इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन अगर ये है तो मतलब यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज होगा। तो अगर ये पॉजिटिव चार्ज है तो कंडक्टर पे क्या होता है, इंडक्शन की इफेक्ट से नेगेटिव चार्ज आ जाता है उस सरफेस पर, यानी कि उसके जितने भी इलेक्ट्रॉन होंगे वो सब एक तरफ इकट्ठे हो जाएंगे, ठीक है। वो दो पोलर मतलब दो पार्ट में डिवाइड हो जाएंगे, उसके जो इलेक्ट्रॉन एंड जो पॉजिटिव चार्ज है, प्रोटॉन नहीं कहेंगे क्योंकि प्रोटॉन अलग होते नहीं है, तो हम ये कहेंगे negative charge and positive charge क्या हो जाएगा, सेपरेट हो जाएगा। तो यहाँ से इस वाली सरफेस पर जो ये पॉजिटिव के पास वाली सरफेस है यहाँ पर क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, और जो नेगेटिव के पास वाली सरफेस है यहाँ पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो ये जो पॉजिटिव और नेगेटिव है ये क्या हो गया, इकट्ठा हो गया एक तरफ। अब यहाँ पे पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड गया, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड पार हो गया, बीच में कुछ भी नहीं है। आप देखोगे बीच में क्या है, खोखला एकदम खाली है। तो इसीलिए इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है किसी कंडक्टर के भीतर वो क्या होता है, जीरो होता है। So when conductor is placed in an electrostatic field, the charge means free electron drift, drift toward the positive plate, leaving the positive core behind. So at an equilibrium, so the electric field due to polarization become equal to the applied field, and so that net electrostatic inside the electric, uh, ele-, uh, inside the conductor is zero. तो इसीलिए नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगा कंडक्टर के अंदर वो कितना होगा, जीरो होगा, शून्य होगा। तो इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी, मुझे ऐसा लगता है कि इसमें आपको कोई डाउट नहीं होगा। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप बता सकते हैं, ठीक है, क्लियर हो गया। अब अगर कंडक्टर समझ लिया हो तो कंडक्टर के साथ साथ हम यहाँ पे ये भी देख लेते हैं कि अगर हम यहाँ पे किसी एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड को ले रहे हैं, ठीक है, तो electric field just outside the charged conductor is perpendicular to the surface of the conductor. अगर हम जस्ट उसके बाहर की ओर इलेक्ट्रिक फील्ड को देखें तो वो क्या होता है, परपेंडिकुलर टू द सरफेस होता है, उस सरफेस के परपेंडिकुलर इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होगी। ओके, सो ये अगर ये सरफेस है तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगा ये इसकी डायरेक्शन ये हो गई, राइट। तो suppose the electric field is acting at the angle other than 90 degree, 90 degree पर नहीं है, मतलब किसी और पर्टिकुलर एंगल पर है, then there will be a component E cos theta. तो उसका हम कौन सा कंपोनेंट लेंगे, ई कॉस थीटा कंपोनेंट लेंगे, जो कि किसके परपेंडिकुलर होगा, उस सरफेस के, जिस पॉइंट पर हम ले रहे हैं उस पॉइंट की जो सरफेस है उसके परपेंडिकुलर होगा। So acting along the tangent at the point to the surface which will tends to ex-, uh, accelerate the charge on the surface leading to surface current, ठीक है, but there is no surface current in electrostatics, so theta is equal to 90 and, uh, cos 90 is equal to 0. तो उस केस में थीटा इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, 90 हो जाएगा, और cos 90 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 0 हो जाएगी। तो इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड जो है उसी डायरेक्शन में होगा। Got it?
Next, net charge in interior of conductor is zero. तो इस कंडक्टर के अंदर जो नेट चार्ज है वो कितना है, जीरो, जिस वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हुआ था अगर आपको याद हो। तो the charge are temporarily separated, the total charge of the system is zero. तो इस चार्ज का जो टोटल, इस सिस्टम का जो टोटल चार्ज होगा वो कितना होगा, जीरो होगा। Phi E is equal to हमने पढ़ा था surface integral E dot D S is equal to Q upon epsilon naught, Gauss theorem से। गॉस थ्योरम पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताई थी, तो वहाँ से हमने ये रिलेशन देखा था। तो क्योंकि ई की वैल्यू जीरो है, इसका मतलब जो क्यू की वैल्यू होगी वो भी क्या होगी, जीरो होगी। इंटीरियर अगर हम, आ, अंदर की तरफ नेट चार्ज देखेंगे, क्यू एनक्लोज देखेंगे तो वो भी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सो चार्ज, फोर्थ पॉइंट है, charge always resides on the surface of a conductor. तो चार्ज जो होता है हमेशा जो कंडक्टर है उसकी सरफेस पर होता है। चार्ज जो होता है हमेशा कंडक्टर की क्या होता है, सरफेस पर होता है, reside on the surface of the conductor. तो मान लेते हैं कि conductor is given some excess charge Q, construct a Gaussian surface just inside the conductor. तो अगर हम इसके जस्ट अंदर की तरफ देखें उस सरफेस के अंदर, तो क्यू की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। ये आप ध्यान रखेंगे, बहुत बार इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है कि we have a conductor, then what is the electric field inside the conductor, then it will always be zero because the net charge, uh, inside the conductor will zero, क्योंकि उसके अंदर जो नेट चार्ज होगा वो कितना होगा, जीरो होगा, जिस वजह से हम इलेक्ट्रिक फील्ड जो, uh, लेंगे यहाँ पे वो कितना लेंगे, जीरो लेंगे। तो आप इसको देख सकते हैं, ये वाला जो मैंने आपको बताया था सेकंड वाला, ये आप देख लीजिएगा। इसके जस्ट अंदर मैंने ये गाउसियन सरफेस लिए, तो इस गाउसियन सरफेस में नेट चार्ज कितना है, जीरो है। फिफ्थ पॉइंट होगा electric potential is constant for entire conductor. पूरे कंडक्टर के लिए जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होगा वो क्या होगा, कांस्टेंट होगा, क्योंकि हमें पता है कि dV is equal to कितना होता है, E डॉट डी आर। तो अगर E की वैल्यू जीरो है interior of the conductor, therefore dV is also is equal to zero, that is V is equal to constant. तो पोटेंशियल डिफरेंस जीरो होगा, जिसकी वजह से V क्या है, कांस्टेंट होगा, यानी कि ये एक इक्वी पोटेंशियल सरफेस होगी। V कांस्टेंट कब होता है, जब इक्वी पोटेंशियल सरफेस होती है, ठीक है। सिक्स पॉइंट नोट करेंगे, सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में be different at different points. Surface charge जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो अलग-अलग पॉइंट्स पर अलग-अलग हो सकता है, उसके बीच में डिफरेंस हो सकता है, क्योंकि हमें पता है कि सिग्मा इज इक्वल टू कितना होता है, Q upon S. Every conductor is an equipotential volume, यानी कि थ्री डी में अगर हम देखेंगे rather than just an equipotential surface. तो इक्विपोटेंशियल वॉल्यूम होता है इक्विपोटेंशियल सरफेस की बजाय बजाय इक्विपोटेंशियल वॉल्यूम उसका होता है, एंड, uh, ये होता है टू डायमेंशनल। ओके।
अब बात करें इलेक्ट्रिक capacitance की, तो इलेक्ट्रिक capacitance क्या होता है? तो इलेक्ट्रिक capacitance एक मेजरमेंट होता है किसी कंडक्टर की, कंडक्टर की एक योग्यता है मेजर करने की, जिससे हम क्या कर सकते हैं, कितना चार्ज हम उसमें स्टोर कर सकते हैं। तो capacitance और कुछ नहीं है, किसी कंडक्टर में कितना चार्ज स्टोर किया जा सकता है, उस कंडक्टर की कैपेसिटी कितनी है चार्ज को स्टोर करने की, वो उसका क्या है, capacitance होता है। तो ये जो चार्ज है वो डिपेंड करता है किसके, किस पर डिपेंड करता है, ये वोल्टेज पर, यानी कि पोटेंशियल पर डिपेंड करता है। तो Q इज इक्वल टू होता है CV, क्योंकि Q is proportional to, directly proportional to V, तो हम यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट एक लगाएंगे जो कि हो गया यहाँ पे C। तो C की वैल्यू यहाँ पे कितनी निकल के आई है, ये निकल के आई है Q अपॉन V। ये जो C है यही यहाँ पे क्या है, capacitance है। तो अगर V is equal to one volt है, देन C जो होगा वो Q के इक्वल होगा। तो हम ये डेफिनेशन लिखेंगे कि capacitance of conductor is defined as charge required to raise its potential through one unit. तो किसी भी कंडक्टर का पोटेंशियल एक यूनिट बढ़ाने के लिए, वन वोल्ट बढ़ाने के लिए जितने चार्ज की जरूरत होती है, जितने चार्ज की आवश्यकता होती है, वही उसका क्या है, capacitance है। इसकी ऐसा यूनिट जो होती है वो होती है फैराड, जो कि बहुत बड़ी यूनिट है, ठीक है, अपने आप में। इसका सिंबल जो होता है वो ये होता है, दो हमने पैरेलल लाइन ली और इस तरीके से सर्किट में पैरेलल लाइन, ना कोई छोटी ना कोई बड़ी, ठीक है। तो capacitance का सिंपल सिंबल क्या होगा, ये दो पैरेलल लाइन जो कि बराबर होंगी, इनमें से कोई छोटी बड़ी नहीं होगी, ठीक है। तो वो इसका सिंबल होता है। कभी भी सर्किट में अगर आपको ऐसा सिंबल दिख जाए समझ जाइएगा क्योंकि वो capacitor है। So capacitance is said to be one farad when one coulomb of charge raises the uh, potential of conductor by one volt. तो वन फैराड वो यूनिट होगी capacitor की, capacitance की, या वन फैराड वो होगा जिससे एक कुलम चार्ज किसी कंडक्टर का एक वोल्ट पोटेंशियल बढ़ा दे, ठीक है। तो वो क्या होगा, एक फैराड के इक्वल होगा, क्योंकि हमने देखा था Q अपॉन वी के इक्वल होता है, तो यहाँ पे भी वन रखेंगे वन कुलम एंड यहाँ पे भी वन रखेंगे one volt. One coulomb पर वोल्ट ये किसके इक्वल होगा, capacitance के इक्वल हो गया, यानी कि वन फैराड के इक्वल हो गया। तो एक फैराड वो यूनिट है जब हम किसी एक कुलम चार्ज को आ, क्या करते हैं, किसी कंडक्टर के एक वोल्ट पोटेंशियल को बढ़ाने के लिए यूज करते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, एक फैराड कहते हैं। Since one coulomb is a big amount, एक कुलम जो होता है बहुत बड़ा अमाउंट होता है, ठीक है। तो the capacitance will usually in the range of one milli milli farad, micro farad, nano farad और पिको फैराड। इसीलिए हम जनरली यूज करते हैं, तो कौन सी यूनिट करते हैं, milli farad, nano farad, micro farad या फिर पिको फैराड। तो मैं एक बार आपको बता देता हूं कि ये क्या होते हैं। तो one milli farad is equal होता है ten to the power minus three farad.
इसी के साथ में वन माइक्रोफैराड जो होता है वो होता है ten to the power minus six farad. One nano farad जो होता है वो होता है ten to the power minus nine farad. और वन पिको फैराड जो होता है वो होता है ten to the power minus twelve farad. Okay, तो ये आप ध्यान रखेंगे, जनरली इन्हीं यूनिट्स का यूज करते हैं हम फैराड में। नेक्स्ट हम बात करेंगे capacitance of an isolated spherical conductor, किसी एक आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर के capacitance की। तो हमारे पास एक स्फेरिकल, आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर है जिसकी रेडियस हमें स्मॉल आर गिवन है, इसके सेंटर पर प्लस क्यू चार्ज है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, potential at any point on the surface वो कितना होगा, हमने फॉर्मूला प्रीवियस लेक्चर में देखा था, वी इज इक्वल टू होता है Q upon four pi epsilon naught into R. तो यहाँ से अगर आप चेक करो, क्योंकि सी इज इक्वल टू होता है Q upon V, previous slide में आपको बताया था मैंने, तो वी की वैल्यू यहाँ पे हम अप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा C is equal to Q upon क्या हो गया, वी की वैल्यू यहाँ पे लगा दो तो Q upon four pi epsilon naught R. तो Q से Q कैंसिल हो गया, ये पूरा ऊपर जाएगा तो four pi epsilon naught R ये बच गया। तो C is equal to कितना हो गया, four pi epsilon naught R. ये जो निकल के आया है ये किसी एक आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर की कैपेसिटी होती है। तो अर्थ जो है वो एक आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर है, इसकी कैपेसिटी अगर हमें निकालनी है तो अर्थ की रेडियस हम r is equal to six thousand four hundred kilometre अगर हम यूज करेंगे तो हम ये अर्थ की कैपेसिटी आसानी से निकाल सकते हैं। तो capacitance of spherical conductor is directly proportional to its radius. तो सी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है इसके रेडियस के, बाकी फोर पाई एप्सिलॉन नॉट ये कांस्टेंट है। Above equation is true for conducting sphere, hollow और सॉलिड, चाहे वो हॉलो हो चाहे वो सॉलिड स्फीयर हो, दोनों के लिए ये क्या है, सही है। अगर स्फीयर जो है वो किसी मीडियम में है तो हम क्या फॉर्मूला यूज करेंगे, तो C is equal to four pi epsilon naught epsilon R into R. Okay, अगर किसी मीडियम में है तो हम ये फॉर्मूला यूज करेंगे। कैपेसिटी जो होती है अर्थ की वो होती है 711 माइक्रोफैराड। ये क्वेश्चन आता है कि अर्थ की कैपेसिटी कितनी होती है, तो इसका आंसर होगा 711 माइक्रोफैराड। ठीक है, तो अर्थ की कैपेसिटी होती है। निकालना कैसे है, मैंने बताया था कि आर की वैल्यू कितनी यूज करेंगे, 6400 किलोमीटर यूज कर लीजिए, तो आपको ये जो कैपेसिटी है वो आपको मिल जाएगी। ओके, इसी के बाद प्रिंसिपल ऑफ capacitance की बात करें तो प्रिंसिपल ऑफ capacitance में अगर हम समझे तो हमारे पास दो प्लेट है, इसको समझिएगा plate A and plate B. तो प्लेट ए को हमने क्या किया, पॉजिटिवली चार्ज किया। प्लेट ए को हमने क्या किया, पॉजिटिवली चार्ज किया। बी हमारे पास जो प्लेट है वो न्यूट्रल है एकदम, बी पर कोई भी चार्ज नहीं है। प्लेट ए पर पॉजिटिव चार्ज है, बी पर कोई भी चार्ज नहीं है। इसके बीच में जो पोटेंशियल है वो कितना है, वी है। तो अब क्या करा हमने कि बी को जब हम नजदीक लेके आएंगे इसके, तो नजदीक वाला जो इसका सिरा है पॉजिटिव की वजह से इस पे क्या होगा, इंडक्शन की वजह से इस पर नेगेटिव चार्ज अपने आप आ जाएगा। तो इसके पास वाली प्लेट पर क्या आ गया, नेगेटिव चार्ज आ गया, और इसके दूर वाली प्लेट पर क्या आ गया, अपने आप ही पॉजिटिव चार्ज हो गया। ठीक है, तो अभी भी इस पर कोई भी चार्ज नहीं है। इधर वाली प्लेट पर क्या हो गया, पॉजिटिव चार्ज इकट्ठा हो गया, नेगेटिव चार्ज इकट्ठा हो गया, इधर वाली प्लेट पर पॉजिटिव चार्ज इकट्ठा हो गया। तो अभी हमें क्या करना है कि एक तरफ वाली प्लेट के चार्ज को हटाना है। तो हमने क्या करा कि बी की जो फारदेस्ट साइड है इसको हमने क्या कर दिया, अर्थेड कर दिया। तो अर्थेड जब हम करेंगे तो पॉजिटिव चार्ज जो होंगे वो न्यूट्रलाइज हो जाएंगे अर्थ की वजह से, क्योंकि उसकी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, 711 माइक्रोफैराड आपने पढ़ी थी अभी। तो, अ, उससे क्या हो जाएंगे, वो न्यूट्रलाइज, न्यूट्रलाइज हो जाएंगे। और न्यूट्रलाइज जब हो जाएंगे तो यहाँ पे आप देख लेना, ये जो भी लिखा हुआ है ये मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो न्यूट्रलाइज होने के बाद केवल और केवल क्या बचेगा, नेगेटिव चार्ज बचेगा प्लेट बी पर। क्या बचेगा, केवल नेगेटिव चार्ज बचेगा। तो ए का पॉजिटिव चार्ज, प्लेट ए पर कौन सा चार्ज था, पॉजिटिव चार्ज, और बी पर क्या आ गया, नेगेटिव चार्ज आ गया। तो ये जो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज आए हैं प्लेट पर, इसी की वजह से टोटल पोटेंशियल होगा। सो ये जो पूरा सिस्टम है वो क्या कहलाता है, capacitor कहलाता है। ठीक है, तो आपको ये समझ में आ गया क्या करा हमने, एक पॉजिटिवली चार्ज प्लेट ली, उसके इफेक्ट से जो न्यूट्रलाइज प्लेट थी उस पर भी चार्ज आ गया, उसके पास वाली प्लेट पर नेगेटिव चार्ज और दूर वाली प्लेट पर पॉजिटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज को हमने अर्थेड किया जिससे वो न्यूट्रलाइज हो गया। अब केवल प्लेट्स पर पॉजिटिव ए पर और नेगेटिव बी पर बचा हुआ है। तो ये जो पूरा कॉम्बिनेशन है यही क्या है, capacitor है, क्योंकि इसके बीच में चार्ज स्टोर है। ओके, अब इसको समझते हैं यहाँ पे capacitance of parallel plate capacitor. तो क्या पैरेलल प्लेट capacitor की कैपेसिटेंसी कैसे निकालते हैं वो हमें समझना है। तो पैरेलल प्लेट का मतलब हो गया जब प्लेट को हम पैरेलली कनेक्ट करते हैं, पैरेलल रखते हैं एक दूसरे के, तो उसको हम बोलते हैं पैरेलल प्लेट, और उसके अंदर चार्ज स्टोर होता है, इसीलिए वो capacitor हो गया। तो एक प्लेट हमने ए ले ली, एक और दूसरी प्लेट जो हो गई ए डैश हो गई, ऐसा मान लेते हैं। तो प्लेट ए जो है वो पॉजिटिवली चार्ज है और दूसरी प्लेट जो है वो नेगेटिवली चार्ज है। दोनों पर डेंसिटी जो है चार्ज की वो सेम है, इनके बीच की डिस्टेंस डी ले ली हमने। So parallel plate capacitor is an arrangement of two parallel conducting plates of equal area separated by air medium और any other insulated medium such that such as paper हो सकता है, माइका हो सकता है, ग्लास हो सकता है, वुड हो सकता है या सेरेमिक हो सकता है। तो हम क्या करते हैं, जब पैरेलल प्लेट capacitor लेते हैं तो या तो हम उसके बीच में हवा रहने दें, एयर रहने दें, कुछ ना भरे, या फिर हम कोई ना कोई एक dielectric मीडियम का यूज करते हैं। dielectric मीडियम का यूज क्यों करते हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है, क्यों किया जाता है, उसका क्या फायदा है। तो dielectric मीडियम कुछ भी हो सकता है, चाहे वो पेपर हो, चाहे वो माइका हो, चाहे वो, अ, ग्लास हो या वुड हो या फिर सेरेमिक हो, कुछ भी हम इसकी जगह यूज कर सकते हैं। सबका जो dielectric कांस्टेंट है वो अलग अलग होता है। तो फॉर्मूला होता है V is equal to E D, तो यहाँ से अपने को मिलेगा sigma upon epsilon naught into D, क्योंकि E is equal to होता है किसी एक प्लेट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड हमने फाइंड किया था, आपको याद होगा। आ, कौन से लेक्चर में, थर्ड लेक्चर में, ELECTROSTATICS के थर्ड पार्ट में मैंने आपको बताया था जब गॉस की एप्लीकेशंस पढ़ रहे थे। तो E is equal to होता है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट और इंटू डी। तो V की वैल्यू कितनी निकल के आएगी, ये निकल के आएगी Q D upon A epsilon naught. तो V कितना निकल के आएगा, Q D upon A epsilon naught, क्योंकि सिग्मा इज इक्वल टू होता है Q अपॉन A, हमने सिग्मा की जगह Q अपॉन A पुट कर दिया। तो C is equal to होता है Q अपॉन B। तो अगर हम यहाँ पे ये वैल्यू उठा के रखेंगे V की जगह, तो हमें क्या मिल जाएगा, C is equal to A epsilon naught upon D. तो if space between the plates is filled with dielectric medium of relative permittivity epsilon R, तो इसमें हम क्या करेंगे, फॉर्मूला यूज करेंगे C is equal to A epsilon naught epsilon R upon D. Epsilon naught मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि ये क्या होती है, परमिटिविटी होती है वैक्यूम की, इसका मान होता है 8.85 into ten to the power minus twelve coulomb square पर न्यूटन मीटर स्क्वायर। और जबकि जो एप्सिलॉन आर है वो रिलेटिव परमिटिविटी है, ठीक है। रिलेटिव परमिटिविटी कैसे, तो हम वैक्यूम के रेस्पेक्ट में मीडियम की परमिटिविटी जब निकालते हैं तो वो रिलेटिव परमिटिविटी होती है, ठीक है। आगे बात करें capacitance of parallel plate capacitor जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है to the area of the plates, ठीक है। प्लेट का जितना भी एरिया है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल यहाँ से आपको देखने को मिल रहा होगा, C is directly proportional to A, क्या है, A epsilon naught upon D, and inversely proportional to the distance of the separation between them, इनके बीच की जो डिस्टेंस है उनके इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो ये आप देख सकते हैं, ये मैंने जो यहाँ पे लिखा हुआ है काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया आपका। तो ये फॉर्मूला याद रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, C is equal to A epsilon naught upon D या फिर C is equal to A epsilon naught epsilon R upon D. तो ये एप्सिलॉन नॉट की जगह जब अगर कोई मीडियम होगा तो हम रिलेटिव परमिटिविटी उसके साथ में मल्टी प्रोडक्ट के साथ प्रोडक्ट में ले लेंगे। अब आते हैं सीरीज कॉम्बिनेशन पर capacitor के। तो capacitor का अगर सीरीज कॉम्बिनेशन हम लेते हैं, सीरीज का मतलब होता है कि पहले capacitor की दूसरी प्लेट दूसरे capacitor की पहली प्लेट से जुड़ी होगी, दूसरे capacitor की दूसरी प्लेट तीसरे capacitor की पहली प्लेट से जुड़ी होगी। तो ये सीरीज कॉम्बिनेशन है, यानी कि ये जो capacitor है, सपोज ये हमारे पास एक capacitor है, तो इसकी ये वाली पहली प्लेट हो गई, सपोज ये वाली पहली प्लेट है, ये वाली दूसरी प्लेट है, तो इसके साथ में ये एक capacitor और जुड़ा होगा, तो ये वाली पहली प्लेट हो गई, ये वाली दूसरी प्लेट हो गई, तो ये कॉम्बिनेशन जुड़ेगा। तो यहाँ पे मैं आपको समझा देता हूँ। तो ये पहली प्लेट है capacitor की, ये दूसरी प्लेट है capacitor की, ये दूसरी प्लेट आप देखो तो पहली प्लेट से जुड़ी हुई है दूसरे capacitor की, ठीक है, इस तरीके से जुड़ी हुई है। ऐसे ही अगर आप देखेंगे कि दूसरे capacitor की जो दूसरी प्लेट है वो किससे जुड़ी हुई है, तीसरे capacitor की पहली प्लेट से। तो इस तरीके का जो कॉम्बिनेशन होता है वो क्या होता है, सीरीज कॉम्बिनेशन होता है capacitor का। तो सीरीज कॉम्बिनेशन में जो चार्ज होता है वो क्या होता है, हर एक capacitor में सेम होगा, एक होगा। अगर इस पे अगर टू माइक्रोकूलम का चार्ज है तो इस पे भी टू माइक्रोकूलम का चार्ज होगा। तो सीरीज कॉम्बिनेशन में चार्ज जो होता है वो सेम होता है, एंड पोटेंशियल जो पोटेंशियल का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है टू द capacitance. इसका मतलब V is equal to V one plus V two plus V three, या फिर V is equal to Q upon C, V one is equal to हो जाएगा Q upon C one, V two is equal to हो जाएगा Q upon C three, and V three is equal to हो जाएगा Q upon C three, V two is equal to Q upon C two and V three is equal to Q upon C three, ठीक है। ये आपको क्लियर हो गया, इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो ये जो वॉल्यूम जो पोटेंशियल है, पोटेंशियल हर एक capacitor में अलग अलग होगा सीरीज कॉम्बिनेशन में, जबकि चार्ज हर एक capacitor में सेम होगा, ठीक है।
तो Q अपॉन C अगर हमें निकालना है तो ये जाएगा Q upon C one plus Q upon C two plus Q upon C three, तो वन अपॉन सी मिलेगा one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. तो यही होता है सीरीज में जब हम इसको कनेक्ट करते हैं। सो, यहाँ पे अगर हम बात करें तो रेसिप्रोकल ऑफ इफेक्टिव capacitance जो होगा वो सम होगा रेसिप्रोकल ऑफ इंडिविजुअल capacitance के। तो अगर हमें capacitance का जो है इक्विवेलेंट निकालना है तो नोट करने वाली बात यह है कि effective capacitance in series combination is less than the least of all individual capacitance. तो अगर हम सीरीज में capacitance को कनेक्ट करते हैं तो हर एक capacitance से उसकी जो capacitance होती है वो क्या होती है, कम होती है, ठीक है। ये ध्यान रखेंगे सीरीज में कॉम्बिनेशन में क्या होता है, less than the least of the individual capacitances. Second जो आता है वो आता है हमारा पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ Capacitors. तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होता है कि पहली प्लेट पहली प्लेट से जुड़ी होगी, दूसरी प्लेट दूसरी प्लेट से, तीसरी प्लेट तीसरी प्लेट से, तो इस तरीके का कॉम्बिनेशन जो होता है वो पैरेलल प्लेट कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, इस कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल capacitor के बीच में जो होगा वो सेम होगा, पोटेंशियल अक्रॉस द capacitor वो क्या होगा, सब में सेम होगा। इस वाले में जितना पोटेंशियल है सी वन में उतना ही सी टू पर होगा, उतना ही सी थ्री पर होगा, तो सब में पोटेंशियल क्या होता है, सेम होता है। जबकि चार्ज का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो अलग अलग होता है। पहले वाले में हमने क्या देखा था, चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन सेम होगा, पहले वाले पर जितना, पहले capacitor पर जितना चार्ज होगा दूसरा ही दूसरे पर होगा, ठीक है। सीरीज कॉम्बिनेशन में हमने देखा था कि चार्ज जो होता है वो सेम आ, हर एक capacitor में सेम होता है, ठीक है। जबकि यहाँ पर जो होगा चार्ज अलग अलग होगा और पोटेंशियल सब में सेम होगा। तो Q is equal हो जाएगा यहाँ पे Q1 plus Q2 plus Q3। तो यहाँ से हमें Q is equal होता है C1V, Q1 यहाँ पे हो जाएगा C1V, Q2 हो जाएगा C2V, Q3 हो जाएगा C3V, एंड यहाँ पे Q is equal to CV जब लगाएंगे तो C1V plus C2V plus C3V, V यहाँ पे कॉमन लेके V C V cancel करेंगे तो C is equal हो जाएगा C1 plus C2 plus C3 and so on. जितने भी लगे होंगे N अगर लगे हुए हैं यहाँ पे capacitance, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, N अगर capacitance लगे हुए हैं तो हो जाएगा C is equal to C one plus C two plus C three plus C four dot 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 C N, okay. तो the effective capacitance is the sum of the individual capacitance. Note करने वाली बात यह है कि effective capacitance in parallel combination is larger than the largest of all the individual capacitance. इनमें से जो भी लार्जेस्ट capacitance होगा उससे भी बड़ा होगा क्या, ये जो पैरेलल प्लेट capacitance में निकल के आएगा इक्विवेलेंट capacitance वो, ठीक है, ये नोट कर लीजिएगा। इसके बाद एनर्जी स्टोर्ड इन capacitor, कितनी एनर्जी स्टोर होगी capacitor में वो अगर हमें निकालना है तो capacitance आपको समझ में आ गया, दो प्लेटें हैं उनको आपस में हमने कनेक्ट कर दिया, किसी आ, उसके बीच में बैटरी अप्लाई कर दी तो वो एक capacitor बन जाता है। उसके बीच में कोई dielectric मीडियम हो या ना हो, अगर एयर है तो के की वैल्यू dielectric कांस्टेंट हो जाएगा के इज इक्वल टू वन, अगर कोई और मीडियम है तो के उसकी ज़्यादा होगी वैल्यू, ठीक है।
और ये ध्यान रखना कंडक्टर के लिए जो होती है ये इनफाइनाइट होती है, ठीक है। कंडक्टर के लिए जो के की वैल्यू होती है वो इनफाइनाइट होती है। So the process of charging a capacitor is equivalent to the transforming charge from one plate to another plate of capacitor. So the moment charging start, there is a potential difference between the plates and therefore to transfer charges against that potential difference some work is to be done. अगर यहाँ से जब हम इस पे पोटेंशियल अप्लाई करते हैं तो ये पॉजिटिव प्लेट है, ये नेगेटिव प्लेट है, पॉजिटिव पॉजिटिव के साथ में हमने कनेक्ट कर दिया तो पॉजिटिव की वजह से यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आया, ये नेगेटिव की वजह से यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आया। तो अब क्या होगा कि यहाँ से चार्ज जो होंगे वो क्या होंगे, ट्रांसफर होंगे, जिसकी वजह से कुछ ना कुछ इसमें वर्क डन होगा, कोई कार्य होगा। तो this work is store as electrostatic potential energy in capacitor. तो यही जो कार्य है, यही जो वर्क डन है, वो इसके अंदर एक एनर्जी के रूप में क्या हो जाता है, स्टोर हो जाता है। और अगर यहाँ पे हम मान लें कि dQ be the charge transferred against the potential difference, एक dQ चार्ज जो है वो पोटेंशियल डिफरेंस के अगेंस्ट इसमें ट्रांसफर हुआ है, तो वर्क डन कितना हो जाएगा, W इज इक्वल टू हमें पता है V इंटू Q होता है, तो dW इज इक्वल टू हो जाएगा V into dQ which is equal to potential energy. तो ये हो गया V की जगह अगर हम Q अपॉन C अप्लाई करें तो Q upon C into dQ, इसको इंटीग्रेट करेंगे तो U यहाँ पे मिल जाएगा integration of zero to Q, Q upon C dQ, या फिर U इज इक्वल हो जाएगा half Q square upon C। एक फॉर्मूला, फर्स्ट फॉर्मूला यहाँ पे निकल के आया। सेकेंड फॉर्मूला, इसमें कई सारे फॉर्मूलाज हैं तो ये फॉर्मूलाज आपको नोट कर लेने हैं, ये फॉर्मूलाज आपको याद होने चाहिए। मैं बता भी दूंगा कि किस तरीके से हम निकालते हैं, फॉर्मूला निकालने की टेक्निक्स क्या है। तो पहला फॉर्मूला यहाँ पे निकाला ये, तो इसको इंटीग्रेट किया तो Q upon half Q square upon C आया। दूसरा Q की जगह हमने सी वी रख दिया तो हाफ सी वी स्क्वायर आया। तीसरा one upon Q B, Q B कैसे आया, जब C की जगह हम क्या रख देंगे, Q अपॉन C रख देंगे, तो ये फॉर्मूला निकल के आ जाएगा। तो ये तीन फॉर्मूले हैं यहाँ पे, फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड एनर्जी के लिए। तो इन तीनों में से कोई सा भी एक याद होना चाहिए तो आप बाकी के तीनों आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। उम्मीद है कि आपको ये एनर्जी समझ में आ गई कि किस तरीके से स्टोर होती है या कितनी एनर्जी स्टोर होती है capacitance के अंदर। तो फिर से बता देता हूं कि एक चार्ज के ट्रांसफर होने में पोटेंशियल के अगेंस्ट, पोटेंशियल डिफरेंस के अगेंस्ट चार्ज जब ट्रांसफर होता है एक प्लेट से दूसरी प्लेट में, तो जितना वर्क डन होता है वही उसकी एनर्जी के रूप में स्टोर होता है। तो वो वर्क डन होता है half Q square upon C. तो ये फॉर्मूला जो है वो एनर्जी के लिए हमें मिल जाता है यहाँ पे। एनर्जी डेंसिटी क्या होती है? डेंसिटी होती है पर यूनिट वॉल्यूम पर कितनी एनर्जी है। तो U इज इक्वल टू अभी हमने निकाला था हाफ सी वी स्क्वायर होता है, और C इज इक्वल टू होता है A epsilon naught upon D, और V is equal to potential difference जो होता है वो ई डी के इक्वल होता है। तो अगर हम यहाँ पे सारी वैल्यूज पुट करें तो C की और V की, तो हमें मिल जाएगा half epsilon naught A D E square, या फिर ए डी जो है वो यहाँ पे क्या है, वॉल्यूम है, ये क्या है, वॉल्यूम है।
तो AD को इसके अपॉन में लेके आएंगे तो U upon AD is equal हो जाएगा half epsilon naught E square. तो ये जो फॉर्मूला मिला है half epsilon naught E square, यही क्या है, एनर्जी डेंसिटी का फॉर्मूला है। किसका फॉर्मूला है, एनर्जी डेंसिटी का फॉर्मूला है ये, ठीक है। तो ऐसा यूनिट जो होती है एनर्जी डेंसिटी की वो होती है जूल पर मीटर क्यूब। क्यों होती है, क्योंकि एनर्जी जो है वो वर्क पर work done per unit volume है या एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम है। तो मीटर क्यूब जो होती है वो वॉल्यूम की यूनिट होती है। तो यहाँ पे ऐसा यूनिट जो निकल के आएगी वो कितनी निकल के आएगी, जूल पर मीटर क्यूब निकल के आएगी। And energy density is generalise as the energy per unit volume of field, ये मैंने बताया था। तो energy per unit volume of the field is known as the energy density. And energy stored in the series combination of the capacitor, capacitor series combination, combination में कितनी एनर्जी स्टोर होगी ये निकालना अगर हमें है तो सबसे पहले इक्विवेलेंट capacitance पता होना चाहिए। सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या होता है, तो one upon C one plus one upon C two plus one upon C three and so on one upon C N, इस तरीके से होता है। तो अगर हम यहाँ पे वन अपॉन सी की जगह ये वाला फॉर्मूला क्या है, half Q square upon C, तो वन अपॉन सी की जगह इसको लिख सकते हैं Q square into one upon C. One upon C की जगह हमने ये पुट कर दिया जो सीरीज कॉम्बिनेशन में होता है, तो ये सारी वैल्यूज हमने यहाँ पे लगा दी, तो हमें क्या मिलेगा, half Q square into one upon C one plus one upon C two plus one upon C three dot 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 one upon C N. या फिर हम इसको लिख सकते हैं U is equal to U one plus U two plus U three plus dot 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 U N. So the total energy stored in the system is the sum of energy stored in the individual capacitor. Series में अगर हमें एनर्जी का, एनर्जी स्टोर्ड, कितनी एनर्जी स्टोर हुई है ये निकालना है, तो हम क्या करेंगे, इंडिविजुअली निकाल लेंगे कि एनर्जी पहली capacitor में कितनी है, दूसरी में कितनी है, तीसरी में कितनी है, और उसको हम डायरेक्टली ऐड कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, total energy stored in combination, series combination of capacitor, ठीक है, ये मिल जाएगा। नेक्स्ट, एनर्जी कितनी स्टोर होगी पैरेलल कॉम्बिनेशन में, तो energy stored in parallel combination of capacitor, तो हमें पता है सी इज इक्वल टू कितना होता है, C one plus C two plus C three dot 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 C N. Formula हमारे पास है हाफ सी वी स्क्वायर, तो इस फॉर्मूले का हम यहाँ पे यूज कर लेते हैं, तो सी की जगह C one plus C two plus C three dot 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 C N कर देंगे, तो ये हो जाएगा again U is equal to U one plus U two plus U three dot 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 U N. फिर से वही, the total energy stored in the system is the sum of the energy stored in the individual capacitor. तो वो भी, वो भी, अ, क्या आ रहा है, वही निकल के आ रहा है जो हमने सीरीज में निकाला था। तो इंडिविजुअल capacitor में जितनी एनर्जी स्टोर हो रही है उसमें हम क्या कर देंगे, दो सबको ऐड कर देंगे, तो हमें क्या मिल जाएगी, एनर्जी मिल जाएगी कितनी स्टोर हो रही है पैरेलल कॉम्बिनेशन में। अब हम बात करते हैं लॉस ऑफ एनर्जी की, यानी कि अगर हम पैरेलल या सीरीज कॉम्बिनेशन में capacitor को कनेक्ट करते हैं तो एनर्जी का कुछ लॉस होता है, तो वो लॉस कितना होता है वो हमें समझना है।
तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हम ये एज्यूम कर लेते हैं कि हमारे पास दो capacitor हैं जिनका capacitance C1 और C2 है, उन पे चार्ज जो है वो है Q1 and Q2 and potential जो है उनका वो है C V1 and V2। तो टोटल चार्ज जो होगा आफ्टर शेयरिंग वो इक्वल होगा टोटल चार्ज बिफोर शेयरिंग, क्योंकि चार्ज तो कंजर्व कंजर्व रहता है। हमने पढ़ा था कंजर्वेटिव ऑफ चार्ज, कंजर्वेशन हमने पढ़ा था लॉ उसका, principle of conservation of charge. तो हमने ये देखा था कि चार्ज जो होता है वो क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूट तो हो सकता है लेकिन खत्म नहीं होगा, चार्ज जो है नष्ट नहीं होगा, ठीक है, ना तो हम उसको प्रोड्यूस कर सकते हैं ना ही उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, वो क्या होता है केवल ट्रांसफर होता है। तो टोटल चार्ज उतना ही रहेगा जो पहले था और जो बाद में है उनकी वैल्यू इक्वल होगी। तो हमने लिखा total charge after sharing is equal to total charge before sharing because of principle of conservation of charge, ठीक है। तो ये हो जाएगा, देखो capacitance हम किसमें देख रहे हैं, हम देख रहे हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन में। पैरेलल कॉम्बिनेशन में जो हम ऐड करते हैं capacitance को तो वो कैसे करते हैं, डायरेक्ट सम लेते हैं। तो हमने दो capacitor लिए हैं, हम इसमें बहुत सारे capacitor भी ले सकते हैं, तो डिपेंड करता है कि हम डेरिवेटिव डेरिवेशन कैसा ले रहे हैं या फिर कैसा सर्किट ले रहे हैं। दो capacitor के लिए C1 प्लस C2 हो जाएगा पैरेलल कॉम्बिनेशन में, एंड वोल्टेज जो होती है किसमें, पैरेलल कॉम्बिनेशन में, वो क्या होती है, इक्वल होती है, सेम होती है दोनों के लिए। तो V सेम रहेगी, तो इसीलिए V1 C1 plus C2 into V is equal to C1 V1, ठीक है, क्या हो जाएगा C1 V1 plus C2 V2, got it. ये क्या है टोटल, क्योंकि हमने क्या करा इसको अलग अलग कर दिया, तो अलग अलग करा तो अब इसमें जो कैपेसिटी होगी, मतलब जो इसकी इसका जो चार्ज एनर्जी होगी वो क्या हो जाएगी, C one V one Q is equal to C one V one plus C two V two. तो V की वैल्यू हमें यहाँ पे निकालनी है, तो C1 प्लस C2 को इसके अपॉन में भेज देंगे, तो V is equal हो जाएगा C1 V1 plus C2 V2 upon C1 plus C2। तो ये क्या होता है, पोटेंशियल निकल के आ गया। अब यहाँ से जब हमें पोटेंशियल मिल गया तो अब हमें क्या करना है, टोटल एनर्जी कितनी होगी बिफोर शेयरिंग वो निकाल सकते हैं। तो U1 is equal to हो जाएगा one upon C one V one square plus one upon two C two V two square. तो U is equal to इतना हो गया। अब यहाँ पे हम निकालेंगे इनिशियली, सॉरी इनिशियली जो एनर्जी होगी वो इतनी होगी, तो टोटल एनर्जी अगर हमें निकालनी है तो फाइनल एनर्जी कितनी हो जाएगी, half C one plus C two V square. अब दोनों को हमें क्या करना है, माइनस कर देना है। तो इनिशियली कितनी एनर्जी थी और फाइनल एनर्जी कितनी है, दोनों को माइनस कर देंगे तो लॉस मिल जाएगा, लॉस ऑफ एनर्जी। तो लॉस ऑफ एनर्जी निकालने के लिए इनिशियल में से फाइनल माइनस कर दिया तो हमें मिल गया C one C two into में V one minus V two square upon two C one plus C two. ये फॉर्मूला काफी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे, ठीक है, स्टार मार्क कर लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं IIT JEE के एग्जाम में भी, आपके neet के एग्जाम में या फिर board के एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। Board में तो सिंपल क्वेश्चन आएंगे इससे रिलेटेड, या फिर capacitance सिंपल डेरिवेशन आता है, आ, लेकिन इसके एंट्रेंस एग्जाम में काफी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि U initial minus U final जो होता है वो ग्रेटर देन होता है जीरो से, एंड ये भी कह सकते हैं कि U इनिशियली जो होगा वो क्या होगा, ज्यादा होगा U फाइनल से। सो देयरफॉर There is some loss of energy when two charged capacitor are connected together. जब दो चार्ज capacitor को आपस में कनेक्ट करोगे तो जरूर कुछ एनर्जी का लॉस होगा। So the loss of energy appears as the heat and the wire connecting the two capacitors may be hot, may be become hot. तो जो सर्किट में हमने वायर यूज किया है वो क्या हो जाता है, गर्म पड़ जाता है क्योंकि एनर्जी लॉस हो रही है, ठीक है। वो हीट के रूप में निकलेगी, मतलब किसी ना किसी रूप में तो निकलेगी, क्योंकि हमने ये भी पढ़ा है कि एनर्जी कंजर्व रहती है, तो एनर्जी कोई तो रूप में निकलेगी ना, मतलब ट्रांसफर हो जाती है एक रूप से दूसरे रूप में। तो आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे जिसका नाम है पोलर मॉलिक्यूल्स। पोलर मॉलिक्यूल्स को हम समझेंगे। पोलर का मीनिंग मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, dielectric हो गया या डाइपोल हो गया। पोल मैंने जब बताया था, पोल का मतलब होता है सिरे, ठीक है, पोलर सिरे होता है उसका। तो दो सिरों में अगर ये बट जाता है तो उसको बोलते हैं पोलर, ठीक है। So the molecule in which the centre of positive charges does not coincide with the center of the negative charges is called a polar molecule. Okay, so, uh, polar molecule does not have the symmetric shape. तो पोलर मॉलिक्यूल जो होते हैं उनकी जो शेप होती है वो सिमेट्रिक नहीं होती है। सो, यहाँ पे हम कह सकते हैं जैसे HCl है, H2O है, uh, NH3 है, CO2 है, ये अल्कोहल है, ये सभी जो है वो पोलर मॉलिक्यूल है। And effect of electric field on polar molecule, polar molecule पर इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या इफेक्ट पड़ता है ये हम समझेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख सकते हैं अगर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है तब, इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ है तब। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो जीरो है तो उस केस में क्या होगा, डाइपोल मोमेंट कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देखिएगा कि ये पॉजिटिव एंड नेगेटिव दो सिरों में बटे हुए हैं। तो in the absence of the external electric field the permanent dipole of the molecule oriented in the random direction and hence the net dipole moment is zero. तो उस केस में क्या होगा, देखो ये जो है वो रैंडमली कहीं पे भी, अ, मूव करेंगे, जिस वजह से इसका जो नेट, अ, डाइपोल मोमेंट होगा वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जबकि अगर कोई एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड हम अप्लाई करते हैं तब ऐसा नहीं होगा। जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड इस पे अप्लाई करेंगे, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे जो डाइपोल्स हैं वो अपने आप में ही क्या होंगे, ओरिएंट होंगे and regular fashion and hence dipole moment जो होगा वो किसमें इंड्यूस होगा। पहले डाइपोल मोमेंट इंड्यूस नहीं हो रहा था क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड वहां पे जीरो, जीरो था। इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होने की वजह से जो था वो, अ, रैंडमली कहीं पे भी वो ओरिएंट हो रहे थे, कहीं पे भी मोशन कर रहे थे, जिस वजह से टोटल जो नेट डाइपोल मोमेंट था वो कितना हो गया था, जीरो हो गया था। अब यहाँ पे अपने आप में ही वो क्या हो रहे हैं, स्ट्रेच हो रहे हैं, अपने आप में ही वो, आ, क्या कर रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं, जिस वजह से क्या होगा, एक डाइपोल मोमेंट क्या होगा, इंड्यूस हो जाएगा। So the complete alignment is not possible due to thermal agitation. Thermal agitation में ये जो है वो कंप्लीट अलाइनमेंट पॉसिबल नहीं है, राइट। इलेक्ट्रिक फील्ड में ये पॉसिबल है। अब यहाँ पे देखिएगा नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं। A molecule in which the centre of positive charge coincide with the center of the negative charge is called the non-polar molecule. So non-polar molecules जो होते हैं उनकी जो शेप होती है वो सिमेट्रिक होती है। सिमेट्रिक शेप जैसे N2 है, CH4 है, O2 है, C6H6 है, तो इस तरीके के जितने भी हैं मॉलिक्यूल वो क्या होंगे, नॉन पोलर मॉलिक्यूल होंगे। इनकी जो शेप होगी वो क्या होगी, सिमेट्रिकल होगी। इफेक्ट क्या होता है इलेक्ट्रिक फील्ड का, इसको भी समझते हैं। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है तो डाइपोल मोमेंट तो जीरो होगा, ऑब्वियसली बात है कि absence of external electric field, the electric field effect of effect effective positive and negative centers coincide and hence dipole is not formed. ठीक है, डाइपोल यहाँ पे फॉर्म नहीं होगा। जबकि इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस में, तो फील्ड की प्रेजेंस में क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे देखिएगा ये जो है वो क्या कर रहे हैं, अपने आप में ही मोशन कर रहे हैं। जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड आया तो ये रोटेट, मतलब ये क्या करने के लगा, मोशन में आ गया। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड हम अप्लाई करते हैं तो positive charge are pushed in the direction of the electric field and uh, the electrons are pushed in the direction opposite to the electric field. तो इसकी वजह से क्या हो जाता है, सेपरेशन हो जाता है ऑफ द इफेक्टिव सेंटर्स का, and positive and negative charges जो होते हैं वो क्या हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं और डाइपोल जो होता है इसमें फॉर्म होता है। पहले वाले में डाइपोल फॉर्म नहीं होता क्योंकि उनका जो सेंटर था वो एक ही था। दूसरे वाले में डाइपोल इसलिए फॉर्म हो रहा है क्योंकि पॉजिटिव जो होते हैं वो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में हो जाते हैं और नेगेटिव इलेक्ट्रिक फील्ड की अपोजिट डायरेक्शन में हो जाते हैं। तो कोई इलेक्ट कोई भी इसमें यहाँ पे डाइपोल मोमेंटम एक या डाइपोल जो होता है एक फॉर्म हो जाता है। ठीक है, तो डाइपोल मोमेंटम भी होगा। अब हम बात करेंगे डाइलेक्ट्रिक्स की। डाइलेक्ट्रिक्स क्या होते हैं? Generally a non conducting molecule, non conducting medium और इंसुलेटर इज कॉल्ड dielectric. एक कोई नॉन कंडक्टिंग मीडियम या फिर इंसुलेटर्स जो होते हैं उनको हम dielectric बोल देते हैं। So precisely non conducting material in which induced charge are produced on their faces on application of electric field is are called dielectrics. तो जैसे एयर है, H2 है, ग्लास है, माइका है, पैराफिन वैक्स है या फिर ट्रांसफॉर्मर ऑयल है, तो ये सभी क्या है, एक uh, इसकी तरह बिहेव करते हैं, डाइलेक्ट्रिक्स की तरह बिहेव करते हैं। तो इनके अलग अलग कॉन्स्टेंट्स होते हैं, इनकी अलग अलग वैल्यूज होती हैं। तो पोलराइजेशन जो होगा डाइलेक्ट्रिक्स का वो कैसे होता है वो भी हम समझ लेते हैं। तो दो प्लेट हमने ले ली, एक हमने ली है पॉजिटिव प्लेट और दूसरी ली है नेगेटिव प्लेट। इसके बीच में हमने क्या भर दिया, dielectric भर दिया। तो इलेक्ट्रिक फील्ड की जो डायरेक्शन होगी वो किस तरफ होगी, पॉजिटिव टू नेगेटिव की तरफ होगी। तो अगर हम नॉन पोलर dielectric स्लैब किसी एक इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, एक इंटरनली इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हो जाता है, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज जितने भी होंगे वो नेगेटिव प्लेट की तरफ आ जाएंगे और नेगेटिव चार्ज जितने भी होंगे वो पॉजिटिव प्लेट की तरफ शिफ्ट हो जाएंगे। तो अब क्या हो जाएगा, एक इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगा वो क्या हो जाएगा, अपोजिट डायरेक्शन में, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड की अपोजिट डायरेक्शन में प्रोड्यूस हो जाएगा। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं E naught is the applied Electric field and EP is the induced field in the dielectric. तो the net electric field E N is equal to कितना हो जाएगा, E naught minus EP. That is field is reduced when a dielectric slab is introduced. अगर हम dielectric स्लैब इसमें इंट्रोड्यूस करते हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो होता है वो क्या होता है, रिड्यूस होता है। सो dielectric कांस्टेंट जो होता है वो क्या होता है, K is equal to E naught upon E naught minus EP. Dielectric constant जब भी आपको निकालना होगा तो हम देखेंगे कि पहले इलेक्ट्रिक फील्ड कितना था और अब जब हमने इसमें dielectric मीडियम अप्लाई कर दिया तो अब इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है, तो उसका जो रेशियो होगा तो वो dielectric कांस्टेंट होगा। पोलराइजेशन वेक्टर की बात करते हैं तो polarization vector measures the degree of polarization of the dielectric. It is defined as the dipole moment of the unit volume of polarization polarized dielectric. तो पोलराइज वेक्टर जो होता है वो क्या होती है, पोलराइजेशन की डिग्री का मेजरमेंट होता है कि कितना पोलराइजिंग, पोलराइजेशन, पोलराइजेशन है dielectric का। तो dielectric के पोलराइजेशन की डिग्री का जो मेजरमेंट होता है वो पोलराइजेशन वेक्टर होता है। It defines as the dipole moment of unit volume of the polarized dielectric. If n is the number of atoms or molecules per unit, uh, volume of dielectric, then polarization vector जो होगा वो कितना होगा, P vector is equal to n into P vector. ठीक है, यहाँ पे आप कैपिटल P देख पा रहे होंगे, ये कैपिटल P है और ये स्मॉल p है, तो ये ध्यान रखना। ऐसा ही यूनिट जो होती है पोलराइजेशन वेक्टर की वो होती है coulomb metre square. ऐसा यूनिट पोलराइजेशन वेक्टर की क्या होती है, कूलम्ब मीटर स्क्वायर। यहाँ पे dielectric स्ट्रेंथ की अगर हम बात करें तो dielectric स्ट्रेंथ क्या होती है, This is the maximum value of electric field intensity that can be applied to the electric, uh, dielectric without electric breakdown. तो, तो क्या होता है कि जब हम प्लेट लेते हैं या इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो अगर वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा तो क्या हो जाएगा कि उसके अंदर जो dielectric भरा हुआ है उसके मॉलिक्यूल्स बहुत ज़्यादा खिंच जाएंगे प्लेट्स की तरफ, जिसकी वजह से वो ब्रेक हो सकता है बीच में से। ठीक है, तो हमें वो, अ, वैल्यू लेनी है, यानी कि उतनी लिमिट तक इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू यूज करनी है एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड की, जिससे वो अंदर का जो dielectric है वो ब्रेक ना हो, यानी कि उसका जो पोलराइजेशन है पॉजिटिव एंड नेगेटिव के बीच में वो एक, अ, मैक्सिमम तो रहे लेकिन वो ब्रेक ना हो, टूट ना पाए। तो उतनी मैक्सिमम वैल्यू, जो मैक्सिमम वैल्यू होती है इलेक्ट्रिक फील्ड की जिसकी वजह से वो टूट ना पाए, अंदर का जो dielectric मीडियम है, ठीक है, वो ब्रेक ना हो पाए, तो उस मैक्सिमम वैल्यू को, उस मैक्सिमम इलेक्ट्रिक, अ, फील्ड की वैल्यू को क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड की मैक्सिमम वैल्यू को ही क्या कहते हैं, dielectric स्ट्रेंथ कहते हैं। ठीक है, इसकी ऐसा यूनिट जो होती है वो वोल्ट पर मीटर होती है। आपको याद होगा कि वोल्ट पर मीटर जो होता है वो क्या होता है, यूनिट होती है इलेक्ट्रिक फील्ड की। तो dielectric स्ट्रेंथ और कुछ नहीं है, इलेक्ट्रिक फील्ड ही है, बट मैक्सिमम वैल्यू है इलेक्ट्रिक फील्ड की। ये जो है इसकी जो प्रैक्टिकल यूनिट की बात करें तो वो किलो वोल्ट पर मिलीमीटर होती है। क्या होती है, किलो वोल्ट पर मिलीमीटर होती है। अब जैसे हम बात करें dielectric स्ट्रेंथ की, तो वैक्यूम के लिए ये इन्फिनिटी होती है, इनफाइनाइट होती है, क्योंकि वैक्यूम को तो तोड़ना पॉसिबल ही नहीं है। एयर के लिए ये 0.8 से 1 होती है, आ, ये पोर्सिलेन के लिए ये जो होती है वो फोर से लेके एट तक होती है। साइरेक्स के लिए जो होती है ये ये फोर्टीन होती है अप्रॉक्स साइरेक्स के लिए। पेपर के लिए ये फोर्टीन टू सिक्सटीन होती है, रबर के लिए ट्वेंटी वन होती है और माइका के लिए क्या होती है ये वन सिक्सटी टू टू हंड्रेड होती है। तो माइका जो है वो यहाँ पे dielectric, काफ़ी अच्छा dielectric माना जाता है, जिसकी स्ट्रेंथ जो होती है बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, 160 से लेके 200 तक। Capacitance of parallel plate capacitor with dielectric slab. तो capacitance dielectric स्लैब के साथ में अगर हमें इसका पैरेलल प्लेट capacitor का capacitance निकालना है तो यहाँ पे हमने क्या करा, एक पैरेलल प्लेट capacitance लिया, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ये प्लेट पॉजिटिव है और ये नेगेटिव प्लेट है, ठीक है, ऊपर वाली प्लेट पर पॉजिटिव चार्ज है, नीचे वाली प्लेट पर नेगेटिव चार्ज है। इसके बीच में हमने क्या कर दिया, dielectric भर दिया है, जिसकी थिकनेस हमने ले ली टी। तो T is the thickness of dielectric medium and total जो यहाँ पे प्लेट्स के बीच की डिस्टेंस है वो है डी। तो बचा हुआ जो पार्ट है वो एयर का हो गया, तो एयर का जो पार्ट है वो कितना बचा, तो वो बचा डी में से हम टी को माइनस कर देंगे, तो डी माइनस टी जो है वो एयर का पार्ट है। तो हम यहाँ पे अगर वोल्टेज निकालते हैं तो वो हो जाएगा ई नॉट, ई नॉट क्या है वो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड जो हमने अप्लाई करा है वो, तो E naught D minus T plus E N और इंटू टी, ठीक है। ई एन जो है वो ये जो dielectric मीडियम हमने अप्लाई करा है इस पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू है। ई एन जो है टोटल नेट इलेक्ट्रिक फील्ड है, E N net electric field है जो कि इक्वल होता है E naught external electric field minus polarising electric field. तो पोलराइजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड के इक्वल को अगर हम माइनस करते हैं एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में से तो हमें नेट इलेक्ट्रिक फील्ड मिल जाता है। तो हमने क्या करा यहाँ पे, क्योंकि dielectric पर इतना ही इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, polarising electric sorry E net होगा, तो ई नेट की मल्टीप्लाई करी हमने टी से एंड ई नॉट जो है एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड उसकी मल्टीप्लाई करी, जो एयर वाला मीडियम है, एयर वाला मीडियम कितना है डी माइनस टी, ठीक है, इससे मल्टीप्लाई करी क्योंकि V is equal to E into D होता है, डिस्टेंस होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटू डिस्टेंस। तो K होता है, K होता है यहाँ पे E naught upon E N, या फिर ई एन को हम लिख सकते हैं E naught upon K। So we can get यहाँ पे E is equal हो जाएगा E naught D D minus T plus E naught upon K। E N की जगह हमने क्या कर दिया, E naught upon K put कर दिया into T। V is equal to यहाँ पे मिल जाएगा ई नॉट को हमने कॉमन ले लिया तो D minus T plus T upon K, ठीक है, ये वाला टर्म याद रखना। एंड ई नॉट यहाँ पे हम आ, पता है कि सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट होता है, अगर किसी प्लेट के लिए हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते हैं तो वो निकल के आता है प्लेट के बीच में, अगर अपोजिट प्लेट्स हैं पॉजिटिव एंड नेगेटिव, इनके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे तो वो कितना निकल के आएगा, sigma upon epsilon naught, which is equal to Q A upon epsilon naught, ठीक है, Q upon A epsilon naught, ये हो जाएगा Q upon A epsilon naught, ठीक है। सी इज इक्वल होता है क्यू अपॉन बी, तो वी अगर हम यहाँ पे ये वाली वैल्यू पुट करते हैं और तो हमें मिल जाएगा क्यू से क्यू कैंसिल हो जाएगा, ए एप्सिलॉन नॉट यहाँ पे ऊपर पहुंच जाएगा तो हो जाएगा D minus T plus T upon K, कितना हो जाएगा C is equal to A epsilon naught upon D minus T plus T upon K, या फिर सी इज इक्वल हो जाएगा सी नॉट, यहाँ पे आप देख लीजिएगा फॉर्मूला काफी इंपॉर्टेंट है, C is equal to C naught upon one minus T upon D, one minus T upon K. तो this is the formula for capacitance due to dielectric medium. तो सी जो है वो यहाँ पे ग्रेटर देन होगा सी नॉट से, क्योंकि अब हमने यहाँ पे एक dielectric मीडियम रख दिया है, तो capacitance इंक्रीज होगा यहाँ पे विद इंट्रोड्यूसिंग dielectric स्लैब। अगर हम कोई dielectric स्लैब स्लैब इसमें इंट्रोड्यूस करते हैं तो इसकी वजह से जो capacitance है इसका वो क्या होगा, इंक्रीज होगा। अगर हम dielectric स्लैब यहाँ पे ऑक्यूपाई करते हैं the whole space between the plates, that is T is equal to D, पूरी मतलब अब हम कोई भी जगह खाली नहीं छोड़ेंगे, प्लेट्स के बीच में पूरा का पूरा जो स्पेस है वो dielectric से भर देंगे, तो उस केस में सी की वैल्यू के सी नॉट के इक्वल हो जाएगी, यानी कि dielectric कांस्टेंट जो होगा वो C K is equal to C upon C naught होगा। तो dielectric स्लैब के लिए अगर हम बात करें तो फिजिकल क्वांटिटीज देखते हैं and with battery connected and with without with battery disconnected and with battery connected. तो चार्ज जो होता है वो सेम रहता है, बैटरी को हटा दिया जाए तब भी, बैटरी को अगर डिस्कनेक्ट कर दिया जाए तो चार्ज जो होगा वो इंक्रीज, बैटरी को अगर कनेक्ट किया जाए तो चार्ज इंक्रीज होता है, ठीक है, यानी कि चार्ज उसमें और स्टोर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, K C naught V naught. Capacitance की बात करें तो वो इंक्रीज होता है बैटरी डिस्कनेक्ट करने पर, और चार्ज अगर कनेक्ट कर देंगे तब भी वो इंक्रीज होगा। इलेक्ट्रिक फील्ड डिक्रीज होता है बैटरी डिस्कनेक्ट करने पर, और इंक्रीज अगर कनेक्ट करेंगे तो वो सेम रहेगा electric field. Potential difference decrease होगा और अगर कनेक्ट करेंगे तो सेम रहेगा। एनर्जी जो होगी वो सेम रहेगी, अगर डिस्कनेक्ट करेंगे तो, अगर हम उसको कनेक्ट करेंगे बैटरी को तो वो इंक्रीज होगी, ठीक है। अब हम बात करते हैं वॉन डी ग्राफ जनरेटर की। वॉन डी ग्राफ जनरेटर जो है वो क्या है, इस capacitance वाले जो स्फेरिकल capacitor वाला जो हमने पार्ट पढ़ा था, स्फेरिकल capacitor में हमने पढ़ा था कि एक आइसोलेटेड स्फेरिकल कंडक्टर है, उस पर चार्ज स्टोर होता है, तो उसमें जो चार्ज स्टोर होता है वो कितना होता है, उसकी कैपेसिटी होती है four pi epsilon naught R. यही कॉन्सेप्ट जो है वो हमें यहाँ पे लगाना है, इसी प्रिंसिपल पर ये बेस्ड है। और साथ ही साथ हमने एक और पढ़ा था electric field is equal to sigma upon epsilon naught या फिर Q upon A epsilon naught, यानी कि एरिया जितना कम होगा इलेक्ट्रिक फील्ड उतना ही ज्यादा होगा। तो ये कॉन्सेप्ट, ये दो प्रिंसिपल हैं जिस पर ये बेस्ड है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक स्फीयर है एस, ठीक है, इस पे दो पुली लगी हुई है, एक पुली है P1 नीचे की तरफ, दूसरी पुली लगी है P2 ऊपर की तरफ। यहाँ पर मोटर लगी हुई है, यहाँ पर दो कॉम्ब है C1 and C2। Comb का जो अगला सिरा है वो बहुत ही नुकीला है, जिसकी वजह से इसका एरिया जो होगा बहुत कम होगा। तो लेस एरिया larger electric field. ये कॉन्सेप्ट याद रखना, less area larger electric field. तो यहाँ पे क्या होता है कि चार्ज का स्टोर होता है, हैवीली इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर प्रोड्यूस होता है। तो यहाँ पे हाई वोल्टेज सोर्स यहाँ पे जो है वो सोर्स लगा हुआ है, इसको हमने क्या करा है, अर्थेड किया है यहाँ से। तो बाकी का जो पार्ट है जो इसमें एक्स्ट्रा चार्ज होगा वो क्या हो जाएगा, अर्थेड हो जाएगा, यानी कि वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा। और यहाँ से हाई बैटरी से ये जो कनेक्ट है, ये बेल्ट, ये सिल्क की बेल्ट है, इस सिल्क की बेल्ट पर बाकी का चार्ज जो है वो क्या हो जाएगा, चिपक जाएगा। तो इसकी पूरा जो मैकेनिज्म है वो मैं आपको समझा देता हूँ, पूरी जो प्रोसेस है वो समझ लेते हैं। तो ये बेल्ट लगातार घूम रही है, ये पुली पर है तो बेल्ट लगातार क्या कर रही है, घूम रही है इस मोटर की हेल्प से। तो ये सिल्क की जो बेल्ट इस पर बंधी हुई है, इस पर जो चार्ज आ रहा है इस सी वन से, वो इस पर चिपक जा रहा है। किसकी वजह से? हमने स्टार्टिंग में एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था, चार्ज ड्यू टू फ्रिक्शन। तो इसको अगर हम रब करते हैं तो इस पर एक चार्ज आ गया। सेम यही यहाँ पे हमने ये जो चार्ज आया इसको अगर पेपर के पास लेके जाएंगे तो पेपर पर भी चार्ज आ जाएगा, इंड्यूस्ड हो जाएगा उस पर चार्ज बिकॉज ऑफ इंडक्शन, ठीक है। तो वही यहाँ पे कॉन्सेप्ट लगा हुआ है। तो इस पर जो चार्ज आया पॉजिटिव चार्ज, ये इंडक्शन की वजह से इस बेल्ट, बैटरी बेल्ट पर चिपक गया, सिल्क की बेल्ट पर। ये बेल्ट ऊपर की तरफ जाएगी तो ये जो कॉम्ब है ये इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेगा, यानी कि नेगेटिव चार्ज आ गया। तो अंदर वाला जो पार्ट है इस स्फीयर का, इस पर क्या जाएगा, नेगेटिव चार्ज, जिसकी वजह से बाहर वाली सरफेस पर इस पर क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज होगा। इस पॉजिटिव चार्ज को क्या कर लिया जाता है, कलेक्ट कर दिया जाता है, ठीक है, कलेक्टर की हेल्प से इसको कलेक्ट कर लिया जाता है इस चार्ज को। तो इसकी वजह से एक चार्ज को, यानी कि वन यूनिट चार्ज को कई यूनिट चार्ज में कन्वर्ट कर दिया जाता है, यानी कि इसमें ये एक जनरेटर की तरह वर्क करता है। इससे जो चार्ज का अमाउंट है वो बहुत कई गुना बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। एचवीआर क्या है कि हाई वोल्टेज रेक्टिफायर, यहाँ पे हाई वोल्टेज रेक्टिफायर यहाँ पे लगा हुआ है। अब बात करें यहाँ पे इसके पूरे प्रिंसिपल की। प्रिंसिपल मैंने आपको समझाया, फिर भी यहाँ पे देख लीजिए। Consider two charge conducting spherical shells such that one is smaller and uh, other is larger. When the smaller one is kept inside the larger one uh, and uh, connected together, charge from smaller one is uh, transferred to the larger shell irrespective of the higher potential of the larger shell. That is, the charge reside on the outer surface of the outer shell and uh, the potential of the outer shell is increases considerably. तो यहाँ पे जो चार्ज है वो क्या होता है, इंक्रीज होता है। यहाँ पे पोटेंशियल दोनों के बीच का इंक्रीज होगा क्योंकि चार्ज लगातार स्टोर हो रहे हैं, आउटर सरफेस पर स्टोर हो रहा है इनर सरफेस की हेल्प से। तो शार्प पॉइंटेड जो मैंने बताया था कि E इज इक्वल टू कितना होता है, Q upon A epsilon naught. तो यहाँ पे हम कह सकते हैं sharp pointed surface Surfaces of the conductor have larger surface charge density. इनके पास लार्जर सरफेस चार्ज डेंसिटी होती है, यानी कि सिग्मा की वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी। And hence the electric field increase created by them is very high compare to the dielectric strength of the dielectric air. तो dielectric ऑफ एयर की वजह से जो कैपेसिटी क्या हो रही है, क्रिएट हो रही है, उससे भी ज़्यादा, उससे भी जो इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हो रहा है उससे भी ज़्यादा, कई गुना ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड इसकी वजह से क्रिएट होता है। Therefore air surrounded these conductors get ionized, जिसकी वजह से जो आसपास की एयर है वो क्या हो जाती है, आयोनाइज्ड हो जाती है। And the like charge are repelled by the charge charged point pointed conductor causing discharging action known as corona discharge और action of point. Okay, so the spread charges moving with the high speed cause electric wind. तो इस इलेक्ट्रिक विंड की वजह से ये जो चार्ज है वो पूरे के पूरे इसमें स्प्रेड हो जाते हैं। And opposite charge are induced on the teeth of collecting comb, जिसको हम कंडक्टर कंडक्टर लेते हैं, यानी कि चालक लेते हैं। And again opposite charges are induced on the other comb. ठीक है, तो पहले वाले कॉम से ये क्या हो रहे हैं, इंड्यूस हो रहे हैं outer surface of the collecting sphere, जिसको हम बोलते हैं डोम। तो डोम पर इसको कलेक्ट कर लिया जाता है। आगे बात करते हैं इसके पूरे कंस्ट्रक्शन की। कंस्ट्रक्शन के बारे में मैंने आपको बताया था क्या होती है कि आ, कुछ फ्यू मीटर की रेडियस की यहाँ पे एक स्फेरिकल शेल होता है, इसमें एक सिल्क या रबर की बेल्ट लगी होती है। काम इसका वही होता है कि चार्ज को इंड्यूस कराना। मोटर लगी होती है जिसमें पुली पुली से ये मोटर जो होती है वो बेल्ट की हेल्प से बंधी होती है। इसमें दो कॉम होंगे, पहला दूसरा कॉम जो कि एच वी आर यानी कि हाई वोल्टेज रेक्टिफायर से की हेल्प से क्या होता है, जुड़ा होता है। एंड uh, एक ट्यूब होता है T with the charged particle to the accelerate at its top and target at the bottom is placed as shown in the figure. So the bottom end of the tube is uh, earthed for maintain the lower potential. तो इसको पोटेंशियल को मेंटेन करने के लिए इसको अर्थेड किया जाता है। To avoid the leakage of the charge from the sphere, the generator is enclosed in the steel tank. तो एक इस पूरे अपरेटस को, इस पूरे उपकरण को कहाँ रखा जाता है कि स्टील टैंक में रख दिया जाता है with air and nitrogen at very high pressure, जिसमें एयर या फिर नाइट्रोजन भरी होती है बहुत ज़्यादा प्रेशर पर, लगभग पंद्रह एटमॉस्फेयर प्रेशर होता है। तो इतने प्रेशर पर इसको रखा जाता है। वर्किंग की बात करें तो वर्किंग मैंने आपको बता दी है किस तरीके से ये वर्क करता है। तो ये पूरी प्रोसेस वही है। मैक्सिमम पोटेंशियल इससे क्या होता है, हमें प्राप्त होता है। और ये जनरेटर है, यूजेस इसकी बात करें तो वान डी ग्राफ जो जनरेटर है इसका यूज बहुत हाई पोटेंशियल डिफरेंस को प्रोड्यूस करने के लिए किया जाता है, of the order of the several million volts for accelerating charged particle. किसी चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट करने के लिए बहुत हाई या फिर कई मिलियन वोल्ट्स को प्रोड्यूस करने के लिए इसका यूज किया जाता है। And the beam of the accelerated charge particle are use to trigger nuclear reaction. और इन जो एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल है इनका यूज हम किसमें करते हैं, न्यूक्लियर रिएक्शन को ट्रिगर करने में या ब्रेक करने में करते हैं, या न्यूक्लियर रिएक्शन में करते हैं generally. The beam is used to break atoms to various experiment in physics. In beams का यूज जो है वो एटम्स को ब्रेक करने में बहुत सारे Physics के एक्सपेरिमेंट में किया जाता है। And in medicine such beam are use to treat cancer. तो ऐसे कुछ बीम का यूज कैंसर के ट्रीटमेंट में भी किया जाता है, ठीक है, मेडिकल लाइन में। And it is used for research purpose, इसका यूज रिसर्च पर्पस, पर्पस के लिए भी किया जाता है। वन टू थ्री फोर, इनके फोर यूजेस यहाँ पर मैंने आपको बता दिए, ठीक है, और फाइव अप्रोक्सीमेटली। तो ये जो पूरा चैप्टर था ये capacitance पर बेस्ड था, ये पूरा जो लेक्चर था वो capacitance पर बेस्ड था। यहाँ पर हमने इससे रिलेटेड सारे टॉपिक्स पढ़ लिए, कवर कर लिए। तो उम्मीद है कि इस लेक्चर से या फिर पूरे ELECTROSTATICS में जो भी हमने कवर किया है, electrostatic one two three four, four part जो हमने कवर करे, इनमें अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप पूछ लीजिएगा, आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए, पूछ सकते हैं, ठीक है, लिख सकते हैं अपना डाउट। और उम्मीद है कि आपको ये पूरा क्लियर हो गया होगा और notes आपने बनाए होंगे। तो नेक्स्ट चैप्टर हम कवर करेंगे, चैप्टर नंबर थ्री और नेक्स्ट यूनिट जिसका नाम है करंट इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।